नमस्कार, welcome back to our channel angelspassion. आज हम बनाने वाले हैं मशरूम की सूप, hot and sour mushroom की सूप, जो कि आप विंटर हो या फिर रेन हो बना करके इसे पी सकते हैं, खा सकते हैं और ये हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा है। इसे बनाना बहुत ही इजी और सिंपल है और ये हेल्थ के लिए बहुत अच्छा है। आप इसी तरह से विंटर में ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो आइए फिर हम इसे बनाना शुरू करते हैं। देखिए यहाँ पर मैंने दो बाउल में मशरूम लिया है और ये जो मशरूम है मैंने इसे फाइनली चॉप किया है चॉपर से और ये जो मशरूम है मैंने इसे स्लाइस से कट किया है। आप चाहे तो सिर्फ ऐसे कट करके बना सकते हैं या फिर ऐसे फाइनली चॉप करके भी बना सकते हैं। मैंने यहाँ पर गैस ऑन कर दिया है और मैंने एक कढ़ाई चढ़ा दिया है। कढ़ाई में हम डालेंगे आधा स्पून ऑयल। हमें इसे ज़्यादा ऑयल नहीं चाहिए। ऑयल हल्का सा गर्म होने के बाद हम यहाँ पर डालेंगे फाइनली चॉप किया हुआ गार्लिक। गार्लिक जो होता है वो हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है। गार्लिक को हम थोड़ा टाइम के लिए फ्राई कर लेंगे और यहाँ पर मैं डालूँगी एक ग्रीन चिली को फाइनली चॉप करके। इसे मैं डाल रही हूँ टेस्ट को बैलेंस रखने के लिए। थोड़ा सा नमक डालेंगे और थोड़ा सा तीखा रहेगा तो अच्छा लगेगा और यम्मी सा लगेगा। ग्रीन चिली भी हमारा थोड़ा फ्राई हो गया है। अब हम इसमें मशरूम को डाल देते हैं। ये मशरूम को हम थोड़ा फ्राई करेंगे, इसे हम कट किए हैं। मैंने यहाँ पर टोटली 200 ग्राम्स मशरूम लिया है। इस तरह से दो तरह के मशरूम को कट करने का कारण ये है कि ऐसे बड़े वाले पीसेस में कट करने से हम इसे सूप के साथ खा सकते हैं। और ऐसे जो मैंने फाइनली चॉप किया है इसे जो ग्रेवी के साथ हमारा सूप के साथ ये मिक्स हो जाएगा तो ये सूप पीने के टाइम पे बहुत ही अच्छा लगेगा। इसीलिए मैंने दो तरीके से इसे कट किया है। आप चाहे तो दो तरीके से कर सकते हैं या फिर एक तरीके से भी कर सकते हैं, फाइनली चॉप कर सकते हैं या फिर ऐसे कट करके भी बना सकते हैं। देखिए यहाँ पर हल्का सा हमारा मशरूम जो है वो सॉफ्ट होने लगा है। अब हम इसमें डाल देते हैं पानी। दो से तीन ग्लास पानी हम इसमें डालेंगे, यानी कि करीब 400 टू 500 एम एल पानी डालेंगे।
ये जब बॉयल हो जाएगा और थोड़ा ठीक हो जाएगा तो थोड़ा कम हो जाएगा। अब हम इसमें स्वाद के अनुसार नमक डाल के इसको ढक देंगे पानी में थोड़ा उबाल आने के लिए। और यहाँ पर मैंने एक बाउल में आधा कप पानी लिया है और उसमें डालेंगे एक स्पून कॉर्नफ्लोर। कॉर्नफ्लोर हमें ज़्यादा नहीं डालना है, कम ही डालना है। और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। हमारा जो सूप है उसका कंसिस्टेंसी थोड़ा ही थिक रखने के लिए हमें कॉर्नफ्लोर चाहिए। आप अगर कॉर्नफ्लोर यूज़ ना करें तो भी अच्छा है। अगर थोड़ा सा ही डालते हैं तो हमारा सूप जो है वो थोड़ा सा थिक रहेगा तो अच्छा लगेगा। देखिए हमारा पानी भी उबल रहा है और ये थोड़ा कम भी हो गया है। अब हम इसमें डाल देते हैं कॉर्नफ्लोर का जो स्लरी बनाए हैं। मैंने वो मशरूम को चॉपर से चॉप किया है। अगर आपके पास चॉपर नहीं है तो आप इसे ग्राइंडर में भी डाल के एक दो सेकंड के लिए ही ग्राइंड कर लीजिएगा तो ये फाइनली चॉप हो जाएगी। अब हम उसमें डाल देते हैं एक स्पून ब्लैक पेपर पाउडर और एक स्पून डाला है मैंने चिंग्स का जो सूप मसाला आता है उसी में से मैंने एक स्पून डाल दिया है। इसे हम और चार पाँच मिनट के लिए उबलने देंगे ताकि हमारा सूप का जो पानी है वो थोड़ा कम हो जाए और ये थोड़ा थिक हो जाए। तब तक हम इसे थोड़ा बॉईल कर लेंगे। मशरूम भी हमारा अच्छे से गल गया है और मशरूम को गलने के लिए ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है। अभी हम इसमें डाल देंगे एक स्पून विनेगर और एक स्पून डालेंगे डार्क सोया सॉस, एक स्पून डालेंगे चिली सॉस। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो इसे स्किप कर दीजिए। यह हम मार्केट के जैसे hot and sour soup बना रहे हैं, इसीलिए मैंने इसमें चिली सॉस डाला है। आप आपके पसंद से कम या ज़्यादा भी डाल सकते हैं। और एक स्पून डालूँगी टमाटो केचप, इसमें से ये थोड़ा यम्मी सा टेस्ट आएगी। और अभी बन गया है हमारा mushroom soup. ये थोड़ा सूप भी थोड़ा ठीक हो गया है। अब मैं इसमें डाल दूँगी थोड़ा सा धनिया पत्ता। जैसे ही हम गैस का फ्लेम ऑफ करेंगे और ये हल्का सा ही ठंडा हो जाएगा, सर्व करते करते ये और भी थोड़ा थिक हो जाएगा, इसीलिए मैं इसे इसी कंसिस्टेंसी में ही गैस का फ्लेम ऑफ कर देती हूँ।
देखिए कितने जल्दी और कितने healthy सा बन गया है हमारा hot and sour mushroom soup. इसे हम सर्व कर लेते हैं। आप भी इसी तरह से घर पर बनाइए, खुद खाइए, बच्चों को भी खिलाइए और आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ऐसे ही अच्छे अच्छे वीडियो देखने के लिए। और वीडियो पसंद आया तो एक लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। मैं फिर मिलूँगी एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए tata, bye bye, thank you.